Sajag Haryana देखने वाले सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। अभी फ़िलहाल हम मौजूद हैं गांव गिगनाऊ के अंदर। गांव गिगनाऊ के अंदर अभी फ़िलहाल शाम का टाइम है। टाइम अगर बात की जाए तो रात के आठ बज चुके हैं, लेकिन अगर जोश और जुनून की बात की जाए तो Bheem Army के जो जिला अध्यक्ष हैं उनसे सीखा जाए। आज Bheem Army का जो स्थापना दिवस है उसको बनाने के लिए यहाँ पे गांव गिगनाऊ के अंदर भाई tinkuchopra पहुँचे हुए हैं। अभी फ़िलहाल मैं दिखाना चाहूँगा जहाँ की सिचुएशन है, जितने जो लोग हैं यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। एक बार थोड़ी सी सिचुएशन पीछे की दिखा दीजिएगा कितने लोग यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पे जो भाई हैं, छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो भी मौजूद हैं। अभी फ़िलहाल हम डायरेक्ट आपको लिए चलते हैं कि Bheem Army के जो जिला अध्यक्ष हैं और उनके सहयोग साथी भी यहाँ पे बहुत सारे पहुँचे हुए हैं। तो अभी डायरेक्ट हम वहाँ पे चलेंगे, उन्हीं से मिलेंगे, एक बार जानेंगे कि उनका क्या मकसद था कि आज जिन्होंने स्थापना दिवस के ऊपर इकट्ठा हुए हैं तो आगे की क्या सोच उनकी रहेगी, उन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। अंबेडकर भवन गांव गिगनाऊ के अंदर पहुंच चुके हैं और यहाँ पे मौजूद हैं Bheem Army के जिला अध्यक्ष tinkuchopra भाई। तो फिलहाल आप गिगनाऊ के अंदर रात के आठ बजे हुए हैं, अंदर Bheem Army के स्थापना दिवस आपने ये मुहिम स्टार्ट की है। तो फिलहाल मैं पूछना चाहूँगा कि आज गांव गिगनाऊ के अंदर ही आप मौजूद हुए हैं, गांव के कितने कितने गांव में मौजूद रहे हैं?
सबसे पहले आपके चैनल के माध्यम से आपके जितने भी दर्शक हैं सबको जय भीम जय भारत। दूसरा, आज Bheem Army का छठा स्थापना दिवस है। आज छः साल हो गए Bheem Army Sangathan को बने हुए, तो उसकी भी मैं आप सभी जो दर्शक हैं उनको मैं तहे दिल से धन्यवाद और बधाई देना चाहता हूं कि आप लोगों ने इतना सहयोग दिया संगठन को। और बहुत सारी जो है अफवाहें संगठन के बारे में फैलाई गई थी।
नहीं सर, मैंने आपसे क्वेश्चन ये पूछा है कि गाँव गिगनाऊ में ही मौजूद हुए हैं या स्थापना दिवस आपने और भी गाँव में मनाया है?
तीन जगह पे स्थापना दिवस मनाया गया है, भिवानी में, और उस साइड की बात करें तो भवानी खेड़ा में, और इस साइड की बात करें तो गांव गिगनाऊ में।
ओके सर, और यहाँ पे गांव गिगनाऊ में पहुँचे हैं, तीन जगह पहुँचे हैं, कैसा माहौल यहाँ रहा सर आपका?
तीन जगह पे हमने संग जी मैं यहीं पहुंचा हूं। तीन जगह पे अलग-अलग पदाधिकारी गए हैं। एक जगह पे जिला महासचिव जी गए थे, एक जगह पे जिला उपाध्यक्ष जी गए थे।
ओके ओके सर,
हम
गांव गिगनाऊ में पहुंचने पर जो युवा साथी हैं उनका कैसा सहयोग मिला आपको सर?
बहुत अच्छा सहयोग मिला, ना सिर्फ गांव गिगनाऊ के बल्कि इंदियाली गांव से, गोठड़ा गांव से, सिंघानी गांव से, कुडल के साथी, भिवानी के साथी, कैरू गांव से और बहुत सारे गांव से यहाँ पे साथी इकट्ठा हुए थे जिन्होंने हमारा हौसला बढ़ाया है।
ओके सर, जिस प्रकार से साथी जो पीछे हमारे गांव गिगनाऊ से भी खड़े हुए हैं, तो आपने समय रखा है, अ, आपका टारगेट जो है डायरेक्टली मैं पूछना चाहूँगा आपसे कि आपका स्थापना दिवस का ही टारगेट है, टारगेट है या और कुछ आप संदेश देना चाहते हैं कि आपने जन समाज के जो लोग हैं उनको कुछ संदेश देने के लिए इकट्ठा हुए हैं या सिर्फ अपनी स्थापना दिवस के रूप में ही आए हैं आप?
जी जी बिल्कुल जी, मैं सिर्फ स्थापना दिवस मनाने के लिए नहीं आया हूँ। मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो हमारा लोहारू क्षेत्र के जो बहुजन समाज के लोग हैं वो जिस प्रकार से इससे मिशन से दूर हो रहे हैं, और जो इस मैं एक अगर किसान की बात करूं तो यहाँ पे जो ज़मीन है वो बंजर है। मिशन की बात करें तो तो इस ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए हम बहुत ही जल्द लोहारू में बहुजन साइकिल यात्रा शुरू कर रहे हैं। और इस स्थापना दिवस पे अलग अलग गांव से साथियों को बुलाने का विषय यही था कि हम हर साथी तक ये संदेश अपना पहुंचा सकें कि बहुत ही जल्द लोहारू में जो विधानसभा के जितने भी गांव हैं वहाँ पे हम बहुजन साइकिल यात्रा शुरू कर रहे हैं, जिसका जो है जिसका उद्देश्य ये रहेगा कि बहुजन समाज के जो महापुरुष हैं हमारे, उनके विचारों का प्रचार प्रसार करना और समाज को ऊपर कैसे उठाया जा सके उन मुद्दों पे बात करना, समाज को संगठित करना, एकत्रित करना, एकजुट करना, सशक्त बनाना और राजनीतिक सत्ता को हासिल करना।
बिल्कुल बिल्कुल सर, ये बात ही बोली है सर, क्योंकि अभी टाइम आगे का आने वाला है और सभी पार्टियों का यही एक माहौल रहता है कि राजनीतिक सत्ता हासिल करना। अभी फ़िलहाल आपने सर महापुरुषों की बात की, तो डायरेक्ट मैं आपसे पूछना चाहूँगा, किस महापुरुष में आप ज़्यादा तवज्जो देते हैं और किस महापुरुष से आपकी विचारधारा जुड़ी हुई है?
जी, मैं मुख्य रूप से मान्यवर साहब कांसीराम जी, महात्मा ज्योतिबा राव फुले जी और बाबा साहब डॉक्टर bheemrav Ambedkar के विचारों से इस मिशन मूवमेंट को आगे बढ़ाना चाहता हूं, जो कि मेरे प्रेरणा स्रोत भी हैं, जिन्होंने अलग-अलग जो है तरीके से कार्य करके, जैसे मैं बात करूं महात्मा ज्योतिबा राव फुले की, तो वो ओबीसी समाज से आते थे और उस टाइम पे एससी एसटी जो समाज था वो इतना गुलाम था मानसिक रूप से कि उनको आगे बढ़ाने के लिए एक ओबीसी समाज के जो महापुरुष हैं, वो तो समा पूरे ही सर्व समाज के महापुरुष होते हैं, लेकिन एक बात करूं मैं यहाँ पे तो वो ओबीसी से आते थे, उन्होंने एससी एसटी को जगाया था, जिसके बलबूते पे हमें बाबा साहब उन्होंने पढ़ने का मौका उनको दिया और उन्होंने हमें वोट का अधिकार दिया। उसके बाद में मान्यवर कांसीराम साहब ने उस मिशन मूवमेंट को दोबारा से सजिंदा किया और बाबा साहब का जो मिशन रुका हुआ था उसको आगे बढ़ाया और इस तरीके से आगे बढ़ाया कि उन्होंने बहुजनों की सरकार भी एक बार जो है बना दी थी उत्तर प्रदेश में, इतने बड़े प्रदेश में जहाँ पे पूरे देश की राजनीति शुरू होती है। लेकिन धीरे धीरे जो है उनके विचारों को, मान्यवर साहब कांसीराम के विचारों को जो है बदला जा रहा है, क्योंकि मान्यवर साहब कांसीराम जी ने कहा था कि जो बहुजन की बात करेगा वो दिल्ली पे राज करेगा, लेकिन आज बहुजनों की बात कहीं ना कहीं दबी है। इसी वजह से मान्यवर साहब के जाने के बाद भी आज तक जो है हमारी सत्ता हासिल नहीं कर पाए हम, प्रधानमंत्री पद की जो कुर्सी है वहाँ तक नहीं पहुँच पाए हम। लेकिन मान्यवर Chandrashekhar Azad रावण जी ने जो इतना अच्छा प्रयास दिन रात एक किया है, संगठन में अपना खून पसीना लगाया है, समाज के हर आखिरी व्यक्ति तक उन्होंने पहुंचने का प्रयास किया है। समाज में किसी भी जगह, पूरे देश में या विदेश की बात करूं मैं तो इंटरनेशनल लेवल पे Bheem Army Sangathan पूर्ण रूप से जो है तन मन और धन से समाज के प्रति समर्पित है। और Bheem Army का एक एक कार्यकर्ता जिसकी जिम्मेदारी मैं खुद लेता हूं कि अगर प्राणों का बलिदान भी कहीं देना पड़ जाए तो Bheem Army के कार्यकर्ता जो है प्राणों का बलिदान भी देने से पीछे नहीं हटते कि बात समाज के हित की होनी चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। लोहारू विधानसभा की बात करें तो लोहारू विधानसभा में कितने साथी आपके साथ में चलने के लिए तैयार हैं? और नौ में अगर आप एकत्रित हुए तो Bheem Army Sangathan में भी कोई साथी शामिल हुआ है?
जी जी, बहुत से साथी हैं जो Bheem Army Sangathan को सपोर्ट करते हैं, लेकिन दूसरे जो संगठन है अलग अलग रूप से कार्य कर रहे हैं, चाहे वो दूसरे समाज के हों चाहे बहुजन समाज के हों।
लोहारू विधानसभा से डायरेक्ट आपके साथ में कौन जुड़ा हुआ है?
लोहारू विधानसभा से डायरेक्ट मेरे साथ में विष्णु दैया जो गिगनाऊ गांव से हैं और गोठड़ा गांव से प्रवीण जी हैं, रामू भाई साहब हैं।
कोई पद भी है उनके पास में या?
हाँ जी, विष्णु दैया जो हैं विधानसभा अध्यक्ष के पद के ऊपर कार्य कर रहे हैं। गोठड़ा गांव से सजन गोठड़ा जी विधानसभा महासचिव के रूप में कार्य कर रहे हैं। और जो धीरे धीरे रिक्त पद हैं उनको हम जल्दी ही भर देंगे। हमारा काम सिर्फ पदों को भरना नहीं है, बल्कि हमें समाज में ऐसे हीरे चुन रहे हैं जो कि समाज को आगे ले जाने का कार्य करें, ना कि सिर्फ एक पद के ऊपर बैठ के अपना नाम चमकाएं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल आपकी बात यहाँ एक बात रोकना चाहूँगा, क्योंकि हर एक पार्टी का सर एक मुद्दा होता है अपने अपने क्षेत्र के अंदर किसी ना किसी व्यक्ति को जिसके अंदर अच्छी काबिलियत हो उसको अपनी पार्टी में लेके आना। मतलब हर पार्टी यही चाहती है कि हमें अच्छा व्यक्ति मिले, लोगों को रिप्रेजेंट कर सके, ऐसा व्यक्ति हमें मिले। तो आगे की जो आपकी पार्टी की जो छोटी सी बात करना चाहूँगा कि लोहारू विधानसभा के अंदर क्या कुछ आपका वर्चस्व है सर, कि आप आने वाले टाइम के अंदर कुछ मुद्दों के लिए लड़ेंगे या लड़ रहे हैं आप?
जी, आज़ाद समाज पार्टी के नाम से ही पता चलता है, आज़ाद समाज पार्टी, जो समाज आज़ाद हो चुका है, इतने वर्षों से हमें जो आज़ादी मिली है उसका ही उसी के नाम पे हमारी जो पार्टी का नाम रखा है आज़ाद समाज पार्टी, जो Bheem Army Sangathan के साथ साथ में राजनीतिक सत्ता को हासिल करने के लिए कार्य कर रही है। रही बात आपके प्रश्न का जवाब देता हूं मैं। आपने पूछा कि विधानसभा लोहारू से भाई आपका भविष्य में कोई कैंडिडेट होगा या नहीं होगा, क्या वर्चस्व है, तो मैं आपको यही बताना चाहता हूं कि Bheem Army Sangathan जो है युवाओं में राजनेता पैदा करने के लिए ही संगठन बनाया गया है।
क्या वर्चस्व है? बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कोई हमारे बहुजन समाज का नेता अगर हमारे संगठन की जो भी मदद चाहता है तो हम उनकी मदद करने के लिए तैयार हैं। अगर आज़ाद समाज पार्टी में ज्वाइन करना चाहता है तो उनके लिए दिल के दरवाजे और पार्टी के दरवाजे खुले हुए हैं। हालांकि मेरा पार्टी से वास्ता नहीं है, मैं संगठन का पदाधिकारी हूं, तो मैं संगठन की बात कर सकता हूं। जी जी धन्यवाद।
ओके सर, ओके सर, धन्यवाद।
जय भीम, जय भारत।
आपको लोहारू विधानसभा से जो अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं भाई विष्णु, तो आप अपने बारे में सर कुछ बताएंगे, लोहारू विधानसभा में आपका क्या कुछ माहौल है?
हमारा जो है लोहारू विधानसभा में अच्छा प्रोग्रेस चल रहा है और हम आखिरी सांस तक संगठन को बढ़ाने के लिए कार्यरत रहेंगे।
आज भाई टिंकू चोपड़ा गांव गिगनाऊ में पहुंचे हैं, कैसा माहौल यहां देखने को मिला आपकी मौजूदगी के अंदर?
बहुत ही बढ़िया माहौल था और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा tinkuchopra जी का और जो साथी पहुँचे उनका।